सारा देश देख रहा है कि भाजप्पा सरकार ने उत्तर प्रदेश को अपराद प्रदेश में बदल डाला है। उनके अपने सरकारी आंकरों के मुदाबिक बच्चों पर अपराद में नंबर एक पे हैं, दलितों पर अपराद में नंबर एक पे हैं, महिलाओं पर अपराद में नंबर एक पे हैं, अवैद असलाहों और हत्यारों के मामले में नंबर एक पे हैं, हत्याओं में नंबर एक अब ये प्रदेश की स्थिती है कि law and order का जो situation है वो एक्तम बेहद बिगर चुका है और इस स्थिती में विकास दूबे जैसे अपराधी फूल रहे हैं, फल रहे हैं, इनके बड़े-बड़े व्यापार हैं, खुले आम अपराध करते हैं, कोई रोखने वाला नहीं होता है। पूरा प्रदेश इस बात को जानता है कि इनका संग्रक्षन राजनितिक sources से होता है, इनका संग्रक्षन जो सत्ता में हैं उनसे होता है, सब देख रहे हैं और सब जान रहे हैं। तो अब विकास दूबे के encounter के बाद, जो आठ पुलिस कर्मी शहीद हुए हैं, उनके कि सुप्रीम कौट के सिटिंग जज एक मौजूदा जज द्वारा एक नियाएक जाच हो जो पूरे कानपुर कांड का पूरी तरह से उसमें जाच करके जो असलियत है वो जनता के सामने रखें। जिन्हों ने विकास दूबे जैसे अपराधी का की परवरिश की उन्हें प राजनेताओं और अपराधियों के बीच स्नाठ गांठ है। वह सामने नहीं आएगी उसकी असलियत जनता के सामने नहीं आएगी तब तक न्याएं नहीं होगा। तो हमारी ये मांग है कि जाच होनी चाहिए और न्याएं होना चाहिए। धन्यवाद जैहन कि जाच होना चाहिए।